हेलो स्टूडेंट्स, आज से हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं अपने journal entry की वीडियो सीरीज और आज के इस फर्स्ट वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं परचेज की journal entry हम लोग किस तरीके से पास करते हैं। तो अगर आप भी जानना चाहते हैं परचेज की journal entry तो हमारे साथ इस वीडियो के एंड तक बने रहिए। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है सूरज कुमार गुप्ता और आप देख रहे हैं YouTube channel of Knowledge Campus. Let's start. Students, मैंने आप लोगों को अपने प्रीवियस वीडियो में बताया था कि परचेज का मतलब अकाउंटेंसी के सब्जेक्ट में गुड्स की परचेज होती है, यानी कि हम लोग अगर गुड्स के अलावा किसी भी दूसरे चीज को परचेज करते हैं तो अकाउंटेंसी में ट्रांजैक्शन की रिकॉर्डिंग के टाइम पे हम लोग परचेज अकाउंट का इस्तेमाल नहीं करते। तो किसी भी ट्रांजैक्शन को रिकॉर्ड करने के लिए परचेज अकाउंट हम लोग तभी इस्तेमाल करते हैं, तभी यूज करते हैं जब हम लोगों ने गुड्स की परचेज की है और स्टेशनरी या एसेट जैसे चीज़ों के परचेज के लिए हम लोग परचेज अकाउंट यूज नहीं करते। तो परचेज के ट्रांजैक्शंस का मतलब गुड्स की परचेज। हम लोग जब भी किसी भी गुड्स की परचेज करते हैं तो परचेज करने के टाइम पे ये जो गुड्स हम लोग खरीद रहे हैं ये बिजनेस की एक्सपेंस मानी जाती है और मॉडर्न रूल के हिसाब से एक्सपेंस इंक्रीज होने पर हम लोग इसे डेबिट में लिखते हैं, यानी कि परचेस करने के टाइम पे हमारी क्या हो रही है, एक्सपेंस बढ़ रही है और इसलिए इसे हम लोग डेबिट साइड में लिखेंगे परचेज अकाउंट डेबिट। और अगर हम लोगों ने कैश में परचेज किया है गुड्स को तो हमारे कैश की बैलेंस कम हो जाएगी, इसका मतलब हमारी एसेट कम हो जाएगी, क्योंकि कैश का नेचर मॉडर्न रूल के हिसाब से एसेट का होता है, तो कैश का कम होना इसका मतलब एसेट का कम होना, तो इसलिए एसेट के कम होने पर हम लोग इसे क्रेडिट साइड में रिकॉर्ड करते हैं एज पर मॉडर्न रूल, तो कैश अकाउंट क्रेडिट हो जाएगी। तो कंप्लीट journal entry जो बनेगी वो है purchase account debit to cash account. ये जो journal entry है ये गुड्स को जब हम लोग कैश में परचेस करते हैं इसकी ये एंट्री है। क्या आप मुझे बता सकते हैं कि अगर हम लोग गुड्स को क्रेडिट में परचेस करेंगे तो इसकी एंट्री क्या होगी? अगर आपको ये पता है तो हमें कमेंट बॉक्स में बताइए, और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ भी इसे शेयर कीजिए। इसी तरीके के इंफॉर्मेटिव वीडियोस के रेगुलर अपडेट के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को भी जरूर प्रेस कीजिए। Thank you so much, bye bye, take care.